नमस्कार पशुपालक भाइयों, नमस्कार वेटनरी के स्टूडेंट्स और गाइस। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप पूरा लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं veterinary medicine Toldimfos sodium injection के बारे में। ठीक है, तो गाइस मेरे हाथ में आप एक वायल देख सकते हैं जो कि कुछ इस तरह की है। तो गाइस ये जो इंजेक्शन है ये Toldimfos sodium injection है, जो कि टोनोलॉन के नाम से भी आता है। ठीक है, तो ये जो वायल है, ठीक है, तो गाइस ये जो इंजेक्शन है ये कब पशु में हम उपयोग में लाते हैं, ठीक है, किन किन स्पीसीज़ में हम यूज़ में लाते हैं, क्या इसकी पशु में dose rate है और मतलब किन बीमारियों में हम इसका ज़्यादातर उपयोग करते हैं। तो ये सब कुछ आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल से इसके बारे में जानकारी दूंगा। तो गाइज़ अगर आप Veterinary Classes YouTube channel पर नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लें, ताकि हम आपके लिए जो भी वीडियो डालें तो उसकी जो नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले देखने को मिल जाती है। और Veterinary Classes व्हाट्सएप ग्रुप को अभी तक जिस भी व्यक्ति ने डाउनलोड नहीं किया है या ज्वाइन नहीं किया है वो जाकर ज़रूर से ज्वाइन करें। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो गाइस ये जो टोनोनॉल इंजेक्शन है, Toldimfos sodium injection, सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि ये किन रोगों में आपका जो एनिमल है, किन रोगों में पशु में ये काम करता है। ठीक है, तो गाइस अगर आपके पशु में क्या कर रहा है कि खाने में किसी प्रकार की दिक्कत कर रहा है, यानी कि पशु को एनोरेक्सिया हो गया है, भूख की कमी हो गई है, यानी कि जो दाना चारा आप अपने एनिमल को खाने के लिए दे रहे हैं वो पशु नहीं खा रहा है, दिक्कत कर रहा है। ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में आप अपने पशु में वेटनरी की सहायता से, डॉक्टर की सहायता से ये जो इंजेक्शन है इसको उपयोग में ला सकते हैं। दूसरी बात करते हैं दोस्तों, अगर पशु में इंडाइजेशन हो गई है, ठीक है, अगर पशु में किसी भी तरह की मतलब यानी कि सिंपल इंडाइजेशन हो गई है तो भी आप पशु में ये जो इंजेक्शन है उपयोग में ला सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर पशु में फास्फोरस डेफिशिएंसी हो गई है, फास्फोरस की डेफिशिएंसी अगर आपके पशु में है तो ऐसी कंडीशन में भी ये इंजेक्शन बहुत लाभकारी है। और कई बार दोस्तों पशु के पेशाब में खून आता है, ब्लड मिक्स आता है, ठीक है, और अगर पशु में मिल्क फीवर हो गया है, जिसे कि हिंदी में दुग्ध ज्वर कहते हैं, तो गाइस मिल्क फीवर जो होता है उसमें क्या होता है कि पशु में कैल्शियम की डेफिशिएंसी हो जाती है, यानी कि हाइपोकैल्शियमा जो है एनिमल को हो जाता है। ठीक है, तो मिल्क फीवर में भी ये जो इंजेक्शन है इसको उपयोग में लाया जाता है और बहुत ही अच्छा इसका मिलता है दोस्तों, पशु को इफ़ेक्ट करता है। और गाइस इसी के साथ अगर आपका जो एनिमल है उसे कीटोसिस, यानी कि कीटोसिस एक मेटाबॉलिक डिजीज़ है, अगर आपके पशु में कीटोसिस है, ठीक है, पशु लंगड़ा कर चल रहा है, पशु पैरालाइज्ड हो गया है, ठीक है, चलने फिरने में बहुत ज़्यादा दिक्कत कर रहा है, या फिर पशु को फ्रैक्चर हो गया है, ठीक है, और अगर पशु की हड्डी टूट गई है किसी वजह से, चोट लगने की वजह से या फिर किसी भी वजह से, तो ऐसी कंडीशन में भी ये जो इंजेक्शन है इसको आप उपयोग में ला सकते हैं अपने जानवर में। ठीक है फ्रेंड्स, ये जो सारे मैंने आपको कंडीशन बताई, डिजीज़ बताई, सिम्टम्स बताए, तो इनके बेस पे आप ये जो इंजेक्शन है इसको अपने एनिमल में वेटनरी डॉक्टर की सहायता के अनुसार उपयोग में ला सकते हैं। और गाइस इसी के साथ ही अगर आपका जो एनिमल है, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, उसमें वीकनेस है, तब भी आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। और दोस्तों अगर आपका जो एनिमल है आप उसको सूखा चारा बहुत ज़्यादा खिलाते हैं, जहाँ पर हरे चारे की कमी है, ठीक है, हमारे देश में बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर पशु को हरा चारा मिलता ही नहीं है, वो जो है सूखे चारा पशु को बहुत ज़्यादा खिलाया जाता है। तो जहाँ पर पशुओं को सूखा चारा बहुत ज़्यादा खिलाया जाता है, हरा चारा कम खिलाते हैं, तो वहाँ पर भी ऐसी कंडीशन में भी आपके पशु में Toldimfos जो इंजेक्शन है इसको उपयोग में लाया जा सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, तो गाइज़ ये सब जो मैंने आपको बताया, तो इन डिजीज़ में आप बेझिझक इस इंजेक्शन को उपयोग में ला सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब दोस्तों इसी के साथ बहुत ज़रूरी बात है, ठीक है, तो दोस्तों ये जो इंजेक्शन है ये क्या है कि आपको 30 ml की वायल में भी देखने को मिल जाता है और जो 100 ml की बड़ी वायल आती है उसमें भी ये आपको देखने को मिल जाएगा। और फिलहाल मेरे हाथ में ये जो वायल है ये 30 ml की है और इससे पहले 10 ml में भी ये आया करता था, लेकिन अब ये जो है 30 और 100 ml में ही आता है, वायल में ही आता है। तो गाइस इसी के साथ हम बात करते हैं कि किस रूट के द्वारा हम इस इंजेक्शन को एनिमल में लगा सकते हैं। तो गाइस हम पशु में इस इंजेक्शन को एनिमल में IM, IV और सबकट, यानी कि इंट्रामस्कुलर रूट के द्वारा, इंट्रावेनस रूट के द्वारा और सबकुटेनियस रूट के द्वारा, तीनों रूटों के द्वारा आप बेझिझक अपने एनिमल में ये जो इंजेक्शन है इसको उपयोग में ला सकते हैं। ठीक है, अब दोस्तों इसी के साथ हम बात करते हैं कि क्या ये जो इंजेक्शन है ये पशु में किसी तरीके का कोई साइड इफ़ेक्ट करता है। तो दोस्तों ये जो इंजेक्शन है किसी भी तरह का कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपके पशु को नहीं करता है। हालांकि दोस्तों ये इंजेक्शन आपके पशु में उस समय दिक्कत कर सकता है जब आप जो है इस इंजेक्शन की जो dose rate होती है वो सही तरीके से पशु को नहीं लगाते हैं। dose rate मैं आपको आगे बताऊंगा, तो इसकी dose rate का आपको बिल्कुल सही तरीके से ध्यान देना है, अदरवाइज़ ये पशु में किसी तरीके का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं करता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं सबसे ज़रूरी बात dose rate की, कि किस एनिमल में हमें कितनी डोज इस इंजेक्शन की, Toldimfos sodium injection की देनी है, ठीक है। तो गाइस जैसे कि बड़ी गाय है, भैंस है, 400 से 500 kg की है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं कि 10 से 15 ml IM IV किसी भी रूट के द्वारा आप अपने पशु में लगा सकते हैं। बड़े जानवर को 10 से 15 ml, ठीक है, कैटल बुफेलो। इसी के साथ जो छोटे जानवर हैं, गोट है, शीप है या छोटे काफ हैं, बछड़े बछड़ियाँ हैं, तो गाइस उनको आप 3 से 5 ml intramuscular route के द्वारा इस इंजेक्शन को लगा सकते हैं। और गाइस ये जो इंजेक्शन है छोटे एनिमल में आप हमेशा इंट्रामस्कुलर के रूट के द्वारा ही इस इंजेक्शन को उपयोग में लाएं, जो कि छोटा जानवर है, ठीक है। तो गाइस इस तरह से आपको dose rate रखनी है। और इसका जो उपयोग है कैटल, बुफेलो, गोट, शीप, बछड़े बछड़ियाँ, बैल, मतलब इन स्पीसीज में इसका उपयोग किया जाता है। और फील्ड में ये जो इंजेक्शन है इसका बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता है और बहुत अच्छा इसका रिजल्ट भी है, ठीक है। तो आप इसको जो मैंने आपको डिजीज़ बताई उन डिजीज़ में आप Toldimfos sodium injection, ठीक है, ये जो साल्ट वाला इंजेक्शन है इसको आप उपयोग में ला सकते हैं। बहुत सारी कंपनियां ये जो साल्ट है इस साल्ट वाले इंजेक्शन बनाती हैं, ठीक है। तो गाइस इसकी अगर मैं MRP की बात करूं तो ये 150, 150 रुपये का आपको देखने को मिल जाएगा। ऑनलाइन इसका लिंक मिलेगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और ये आपको वेटनरी मेडिसिन की दुकान होती है और डिस्पेंसरी में मिल जाएगा। तो गाइज़ अगर आपको इस इंजेक्शन के प्रति कोई डाउट है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।